वो वहाँ से निकल जाएंगे कुछ इस तरीके से, राइट। और क्या होगा, देखो वाटर सोल्यूबल है इसलिए वहाँ से निकल गए, वो सॉइल में चले गए, कोई कट करना शुरू कर देगा। और ये हेलो गाइज, सो हम पढ़ रहे हैं इकोलॉजी यूनिट, उसमें हमने फर्स्ट चैप्टर कंप्लीट भी किया है, organism and population. And in this particular chapter which is a new chapter, हम स्टार्ट कर रहे हैं Ecosystem से। और आज के इस ट्यूटोरियल में हम बात करेंगे Ecosystem क्या है, ये Productivity क्या होती है, राइट। Ecosystem में जो लोग है, मतलब लोग मतलब स्पेसीज, उसमें प्रोड्यूसर्स कौन है, प्रोड्यूस करने के बाद उन चीज़ों को डिकम्पोज किस तरीके से किया जाता है। और सबसे Important चीज़ देखेंगे लास्ट थर्टी इयर्स ऑफ MCQ में से Important MCQ जो कि काफ़ी यस Important है ताकि आपके कंसेप्ट हो जाएंगे क्रिस्टल क्लियर। ओके, क्लियर है, चलो शुरू करते हैं। Fine, what is ecosystem? Ecosystem is something where population interact, okay, and where population interact with each other and where population interact with their environment. That is what we call as an ecosystem. In ecosystem we have this river as an ecosystem, this is a desert ecosystem, this is a forest which is a ecosystem. Ecosystem मतलब क्या, हम जब हमने बात शुरू की थी इकोलॉजी की तब भी हमने इसकी डेफिनेशन पढ़ी थी, एक बार और देख लेते हैं। What is ecosystem? Ecosystem is the functional unit of nature. Functional है where living organism interact with themselves, मतलब ऑर्गेनिज्म इंटरैक्ट करते हैं और इस इंटरैक्शन को हमने नाम भी दिया था कमेंसलिज्म, अमेंसलिज्म, प्रीडेशन, राइट, ये सब नाम भी हमने दिए थे। So this is the ecosystem where organism interact with each other and organism interact with environment, environment के साथ इंटरैक्ट करते हैं। और उसलिए इसलिए हमने इसके पहले ट्यूटोरियल में बात की थी कि एनवायरनमेंट का ऑर्गेनिज्म पे क्या इफेक्ट होता है, एलेंस रूल क्या होता है, बर्जमैन्स रूल क्या होता है, ये सब चीज़ें हमने देखी है। ओके, बात करते हैं अब Ecosystem किस तरीके से ऑपरेट करती है। यस, this pond, घर में जो फिश पॉन्ड है वो भी एक तरीके से Ecosystem ही है, छोटी सी Ecosystem, राइट, जहाँ पे ऑर्गेनिज्म इंटरैक्ट कर रहे हैं। दो स्पेसीज है या तो भी स्पेसीज के दो, दो तीन इंडिविजुअल है जो एक दूसरे के साथ इंटरैक्ट कर रहे हैं। So this is a place where individuals interact with each other, individuals interact with their environment, right? That is what is called as the ecosystem. बात करते हैं रेनफॉल, बात करते हैं फॉरेस्ट की। ओके, जंगल, यस। सो यहाँ पे आप देख रहे हो ये ग्रास है, यहाँ पे, यहाँ पे प्लांट है। ये क्या करते हैं, शुगर मॉलिक्यूल्स बनाते हैं। इनको हम कहते हैं प्रोड्यूसर, जो प्रोड्यूस करते हैं। यस, किसके लिए प्रोड्यूस करते हैं भाई? ये है कंज्यूमर्स, जो कंज्यूम करते हैं। यहाँ पे डियर है, हम्म?
So this is called as a producer, the grass, the plants, okay, जो खुद के लिए मॉलिक्यूल या शुगर मॉलिक्यूल जो सिंथेसाइज करते हैं उनको हम प्रोड्यूसर कहते हैं, जिसके ऊपर जो फीड कर रहे हैं उसको कहते हैं कंज्यूमर। एंड यस, यहाँ पे आ गए हैं शेर खान, यस, जो इसको कंज्यूम करेंगे। So that is how the ecosystem functions. How ecosystem function, there are functional units of ecosystem which are producer. यहाँ पे ecosystem में प्रोड्यूसर है। अब देखो इसने इसको मार भी दिया खाने, खाने के लिए। सो, यहाँ पे this grass, this plants, these are the producer. Then produce करने के बाद वहाँ पे कुछ है और अनदर स्पीसीज जो उस के ऊपर फीड करते हैं, जिनको हम कंज्यूमर कहते हैं। फीड करने के बाद जो यहाँ पे लीटर होगा, जो प्रोड्यूसर का, प्रोड्यूस करने के बाद जो यहाँ पे लीटर बनेगा, मतलब जो पत्ते वत्ते नीचे गिर जाएंगे, या तो फिर ये जो एनिमल्स हैं इनका फीसेस हो जाएगी, या तो फिर एनिमल्स की डेथ हो, हो जाएगी। इनको डिकम्पोज करने के लिए यहाँ पे Decomposition की प्रोसेस भी Ecosystem में दी गई है। Then there is a flow of energy from the producer to the consumer. Okay, and there is a nutrient cycling. Yes, after decomposition the nutrient cycling takes place. जो प्रोड्यूसर के पास गया, उसके बाद कंज्यूमर के पास गया, वो फिर से साइकिल जो है कंटिन्यू होती रहती है। ये सब चीज़ें इनको कहते हैं functional unit of ecosystem. All India में MCQ ऑलरेडी पूछा गया है, which of the following is not the functional unit of ecosystem. इस टाइप से क्वेश्चन फ्रेम किया गया था। So what are the functional unit of ecosystem? Yes, producers, decomposition, energy flow and nutrient cycling. अगर ये नहीं होगा तो Ecosystem सस्टेन नहीं कर पाएगी। Yes, because these are the functional units of ecosystem. इसके वजह से ही Ecosystem है, क्योंकि Ecosystem में कोई प्रोड्यूस करने वाला है, Ecosystem में कोई डिकम्पोज करने वाला है। वेरी वेरी Important, Decompose करने वाला चाहिए। प्लांट की डेथ के बाद उसको डिकम्पोज करने के लिए, उसको रिमूव करने के लिए, प्लांट को रिमूव करने के लिए कोई तो चाहिए, राइट? नहीं तो सब लीटर हो जाएगा, सब तरह कचरा कचरा कचरा, तो Ecosystem सर्वाइव नहीं कर पाएगी। So these are the functional units of ecosystem. बढ़ते हैं आगे। ओके, तो आप एक दिन डिसाइड करते हो कि आपको Ecosystem का जो वेजिटेशन है, मतलब डिफरेंट डिफरेंट प्लांट्स है, उसको आपने स्टडी करना है। तो ये आगे आपके सामने कि आइए स्टडी कीजिए हमको। तो आप क्या कहेंगे, सबसे पहले आप कहेंगे चलो भाई लोग सब लोग लाइन में लग जाओ, हम्म, जो ऊपर ज़्यादा हाइटेड है ऊपर लग जाओ, और हाइट के अकॉर्डिंगली सब लोग लाइन में लग जाओ। आप ये करोगे ताकि आप इसको अच्छे से स्टडी कर पाए। So this is called as the stratification. मतलब आपने क्या किया, मतलब आपने क्या किया, स्ट्रेटा मतलब लेयर, मतलब लेयर में एक एक लेयर में आपने वेजिटेशन को प्लेस किया अकॉर्डिंग टू देयर हाइट, ताकि आप Ecosystem को प्रॉपरली अंडरस्टैंड कर सको। This is called as the stratification. Yes, इस stratification of functional unit of ecosystem is not, is not, अभी हमने देखा कि Ecosystem के फंक्शनल यूनिट्स क्या है। ओके, क्लियर है? So this is called as the stratification. Stratification is the vertical distribution of different different vegetation. Yes, according to their height, arrange according to their height. Yes, ये जो पॉइंट है एनसीईआरटी में नहीं दिया, लेकिन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, इसके ऊपर MCQ आ चुका है। तो हाइट के अकॉर्डिंगली Stratification में हम क्या करते हैं, इनको अरेंज करते हैं वेजिटेशन को। सिंपल। ओके, बढ़ते हैं आगे। फाइन, चलो अब आपने अपने Stratification कर लिया, आप डिसाइड करते हो जो अपर लेयर है उसको मैं डिटेल में स्टडी करूंगा, राइट। आप इस तरीके से सोच रहे हो तो क्या है, यहाँ पे सन है and with the help of sunlight ये जो प्लांट्स है ये क्या प्रोड्यूस करते हैं, glucose molecule, that is sugar, ये प्रोड्यूस करते हैं। Fine, okay, so this is the primary production. Okay, तो ये कौन है, प्राइमरी प्रोड्यूसर है जो प्रोड्यूस करते हैं। क्या प्रोड्यूस करते हैं, शुगर मॉलिक्यूल प्रोड्यूस करते हैं। शुगर मॉलिक्यूल प्रोड्यूस करने के बाद यहाँ पे फीड करने के लिए आ जाते हैं हर्बीवोर्स, लाइक फॉर एग्जांपल यहाँ पे डियर आ चुका है जो इस प्लांट के ऊपर फीड कर रहा है। यस, और फीड करते करते वो भी बड़ा हो गया, मतलब ये भी तो, ये भी तो अपने अपने सेल ऐड कर रहा है, उसके, उसके बॉडी में ऐड कर रहा है, मतलब ये भी अपने बॉडी में क्या कर रहा है, मास ऐड कर रहा है। प्लांट भी, प्लांट ने भी मास ऐड किया, शुगर मॉलिक्यूल्स ऐड किए, मैटर ऐड किया, इसने भी ऐड किया और दैट्स वाई वो ग्रो हुआ। Okay, so this is also a producer and इसका जो प्रोडक्शन इसको हम कहते हैं सेकेंडरी प्रोडक्शन। चीजें समझ में आ रही है? Sunlight, with the help of sunlight plant ने प्रोड्यूस किए एनर्जी मॉलिक्यूल्स या तो फिर ग्लूकोज मॉलिक्यूल, ये हो गया प्राइमरी प्रोडक्शन, इसके ऊपर इसने फीड किया, इसको हम कहते हैं सेकेंडरी प्रोडक्शन जो ये प्रोड्यूस कर रहा है। हम्म, राइट, फाइन। अब बढ़ते हैं आगे। अब इसने क्या प्रोड्यूस किया, मैटर। ओके, एक लिविंग मास प्रोड्यूस किया जिसको हम कहते हैं बायोमास। बायो मतलब लिविंग, मास मतलब मैटर या फिर मटेरियल। द मैटर और material originating from living organism such as plants and animal is called as a biomass. Okay, so इसने बायोमास प्रोड्यूस किया with the help of sunlight, इसने इसके ऊपर फीड करके अपना बायोमास प्रोड्यूस किया। क्लियर है? बायोमास की डेफिनेशन इंपॉर्टेंट है। हम्म? बायो मतलब लिविंग, लिविंग ऑर्गेनिज्म का mass, that is a biomass. Okay, जो भी लिविंग ऑर्गेनिज्म में ओरिजिनेट हो रहा है उसको कहते हैं बायोमास। फाइन, ओके। अब मुझे बताइए कि आप डिसाइड करते हो, आपको कंपेयर करना है कि यार ये कितना प्रोड्यूस कर रहा है एनर्जी मॉलिक्यूल या तो फिर शुगर मॉलिक्यूल, और यहाँ पे मान लो एक दूसरा पेड़ है छोटा सा, मेरी ड्राइंग बहुत ही बेकार है यार, ओके इस टाइप से, ओके इस टाइप से, ओके फाइन, लग तो नहीं रहा है लेकिन मान ले कि छोटा सा एक प्लांट है। तो आप, आपको अगर पता करना है कि भाई इसकी ज़्यादा Productivity है या तो फिर इसकी ज़्यादा Productivity है, ओके, अगर आपको पता करना है तो आप क्या करोगे? अब ऐसा तो नहीं कि आप टोटल में देखोगे, आप क्या करोगे कि इसका एक पर्टिकुलर एरिया लोगे, इतना एरिया कि इतने एरिया इसका लोगे उतना ही एरिया इसका लोगे, ताकि आप दोनों की Productivity कंपेयर कर सको। हम्म?
तो देखो मतलब आप क्या करोगे, इसकी और इसकी Productivity आप कंपेयर कर सकते हो और डिटरमाइन कर सकते हो कि किसकी ज़्यादा Productivity है, और फिर आप इस तरीके से Ecosystem की Productivity भी कंपेयर कर सकते हो कि ओशन की Productivity ज़्यादा है या तो फिर जो फॉरेस्ट है उसकी Productivity ज़्यादा है, आप कंपेयर कर सकते हो। Okay, so what is Productivity? Productivity is the rate of production of sugar molecule. Okay, this is called as the Productivity, the rate of production of sugar molecule. But इसका अगर हम प्रॉपरली उसको डिफाइन करें, so Productivity means the energy captured per unit area per unit time. मतलब शुगर सन से जो आई है एनर्जी, ये जो पर्टिकुलर एरिया है वो जो सनलाइट की एनर्जी है कितनी कैप्चर कर रहा है पर यूनिट एरिया और कितने टाइम में उस एनर्जी को कैप्चर कर रहा है, उसको कहते हैं उस प्लांट की Productivity. ऐसे ही इस प्लांट की भी एक Productivity रहेगी, तो हम Productivity कंपेयर कर सकते हैं। ओके, तो फाइन, इसने बायोमास अपना प्रोड्यूस किया, इसके ऊपर ये फीड करता है। ओके, तो क्या इसने जितना प्रोड्यूस किया शुगर मॉलिक्यूल ये सब इसके लिए अवेलेबल है खाने के लिए? नहीं, नहीं, इसके लिए सब कुछ तो अवेलेबल नहीं है, क्योंकि कुछ तो एनर्जी प्लांट जो है रेस्पिरेशन के लिए यूज करता है, राइट। उसको खुद को भी सर्वाइव करने के लिए रेस्पिरेशन करना पड़ता है जिसमें एनर्जी यूज होती है। तो जितना प्लांट ने एनर्जी प्रोड्यूस की उसमें से जितनी एनर्जी रेस्पिरेशन में यूज हुई, ये जब हम माइनस करेंगे तब हमें मिल जाएगी यहाँ पे net primary productivity which is available for the consumer. Clear है? ओके, सिंपल कंसेप्ट है यहाँ पे। So this is called as the gross primary productivity. मतलब ग्रॉस, ग्रॉस अमाउंट में कितना, कितने एनर्जी मॉलिक्यूल्स इस प्लांट ने बनाए with the help of sunlight. This is called as the gross primary productivity. उसमें से हमने मतलब प्लांट ने रेस्पिरेशन के लिए कितनी एनर्जी यूज की हम माइनस कर देंगे जो अवेलेबल होगी। अब वो जो अवेलेबल है इसके लिए अवेलेबल है, तो उसको कहते हैं नेट प्राइमरी Productivity. क्लियर है? सिंपल कंसेप्ट है। ओके, सो ये समझ में आया आपको कि प्राइमरी Productivity या तो फिर ग्रॉस प्राइमरी Productivity आप किस तरीके से कैलकुलेट करते हो। It is the energy, it is the energy capture per unit area per unit time, और इसलिए per unit area energy captured, इसलिए एनर्जी का unit kilo calorie per unit area metre square per unit time, इसलिए ईयर। और ये यूनिट भी आपको पूछा जाता है, what is the unit of gross primary productivity, kilo calorie per metre square per year. This is the, yes, this is the unit of gross primary productivity. और इसके ऊपर ही इस बार क्वेश्चन आया था NEET2020 में। क्वेश्चन बिल्कुल सिंपल था, क्वेश्चन पूछ रहा था कि बताओ ग्रॉस प्राइमरी Productivity या तो फिर नेट प्राइमरी Productivity दोनों में से बड़ा कौन है। सिंपल है, ग्रॉस प्राइमरी Productivity बड़ी है क्योंकि नेट प्राइमरी Productivity हमें कब मिलती है, जब हम ग्रॉस में से energy use from respiration minus करेंगे तब। वैसे ही जैसे प्राइमरी Productivity है प्राइमरी प्रोड्यूसर की, वैसे ही सेकेंडरी Productivity है किसकी? ये जो ये भी सेकेंडरी प्रोड्यूसर ही हम इसको कह सकते हैं, या तो फिर कंज्यूमर कर लो, तो इसकी भी अपनी सेकेंडरी Gross Productivity आप कह सकते हो। उसमें से हम जितनी एनर्जी इसके रेस्पिरेशन के लिए यूज होता है, जितनी एनर्जी इसके फीकल मैटर के लिए यूज हो गई, वो छोड़ के जो बचेगी टाइगर के लिए, उसको हम कहेंगे the net secondary productivity. So that's how the definition is. Okay, लेकिन एनसीईआरटी में इतना ही दिया है, नेट प्राइमरी Productivity, यहाँ तक आप सीमित जाओ। क्लियर है, राइट? बड़े आगे, फाइन। यस यार, ये एक Important पॉइंट है यहाँ पे। What is standing crop? Standing crop, yes, जब हम बात कर रहे थे बायोमास की, तो बायोमास के ऊपर एक ऑल इंडिया में एक MCQ पूछा गया था, तो एक बार उसको पढ़ लेते हैं। स्टैंडिंग क्रॉप मतलब it is the total dry biomass. Okay, पानी छोड़ के, dry not wet, alert not wet, ये बुक की लैंग्वेज है। ओके, जिसमें हमने बताया है कि यार ये वहाँ पे MCQ मार्क मत करना। So it is the total dry biomass of the organism present in ecosystem. Ecosystem में टोटल बायोमास कितना है, टोटल ड्राई बायोमास कितना है, उसको हम कहते हैं स्टैंडिंग क्रॉप। उस पर्टिकुलर ट्रॉपिक लेवल का उसको हम कहते हैं स्टैंडिंग क्रॉप। क्लियर है? ओके, सो यहाँ पे कंफ्यूज मत होना, एक Important पॉइंट है standing crop. Okay, the dry biomass total ecosystem है उस पर्टिकुलर ट्रॉपिक लेवल पे कितना है, उसको कहते हैं स्टैंडिंग क्रॉप। चलो बढ़ते हैं आगे। सो ये है अपनी अर्थ। अब मुझे बताओ यार, अर्थ में हम देख रहे हैं यहाँ पे एक ओशन Ecosystem यहाँ पे आपको दिख रही है और यहाँ पे लैंड पे भी Ecosystem है, तो इन दोनों में से कौन से Ecosystem की Productivity ज़्यादा रहेगी, राइट? बताओ इन दोनों में से कौन सी Ecosystem बड़ी है? ओशन, इतना बड़ा तो ओशन है यहाँ पे, तो जाहिर सी बात है कि ओशन की Productivity ज़्यादा रहेगी, राइट? नहीं रहेगी, नहीं रहेगी, पता बताओ। ओके, तो देखो यार, ओशन की Productivity ज़्यादा नहीं रहेगी। क्यों? ओशन इतना बड़ा है, लेकिन क्या ओशन के भीतर अंदर तक सनलाइट पहुंच सकता है? नहीं पहुंच सकता है, इसलिए ओशन की Productivity कम है as compare to the ecosystem of the land. Land की जो Ecosystem है, लैंड यार सिर्फ 30% है, 70% वाटर है, फिर भी ओशन की Ecosystem कम है। क्यों? क्योंकि तह तक, नीचे बॉटम तक ओशन के सनलाइट नहीं पहुंच सकता, तो वहाँ पे वेजिटेशन ग्रो नहीं होते हैं, वहाँ पे जो डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गेनिज्म सर्वाइव भी नहीं कर पाते बिकॉज वहाँ पे सनलाइट भी नहीं पहुँचता है। Okay, so who is having the productivity more? Yes, ocean is having more productivity and ocean is the most stable ecosystem. Previously years में MCQ पूछा गया है, ocean is the most stable ecosystem, क्योंकि यहाँ पे देखो यार लैंड है, लैंड पे आते हैं अर्थक्वेक, ओके, यहाँ पे माउंटेन्स है, यहाँ पे क्लाइमेट चेंज का काफ़ी इफेक्ट होता है, जबकि ये सब चीज़ें ओशन में नहीं है। ओके, सो इसलिए ocean is the most stable ecosystem. Simple point है, एक जो टॉपर रहता है, एक जो NEET क्रैक करने वाला स्टूडेंट रहता है और एक दूसरा स्टूडेंट, राइट। जो नहीं क्रैक कर पाता है उसमें यही तो डिफरेंस है। ओके, क्या होता है, जो क्रैक कर पाता है वो इन छोटी छोटी चीज़ों को नोट करते हुए आगे बढ़ता है। वो ये नहीं सोचता, वो ये नहीं सोचता कि यार सिंपल पॉइंट है, नहीं, ये प्रीवियस ईयर्स में पूछा है, ये पूछा जा सकता है। और अगर प्रीवियस ईयर्स में पूछा हुआ MCQ आपने गलत कर दिया, मतलब मान लेना कि आप कंपटीशन से बाहर हो गए, क्योंकि मैक्सिमम स्टूडेंट्स उसको करेक्ट करते हैं। ओके, तो एवरी पॉइंट इज इंपॉर्टेंट। एक एक मार्क्स से रैंक चला जाता है भाई, दिल्ली से सीधा आना पड़ता है एकदम लोकल लेवल के कॉलेज पे। एक एक मार्क आपका डिटरमाइन करता है कि आगे का आपका जो फ्यूचर है वो किस तरीके का रहेगा। So very important point. Okay, बढ़ते हैं आगे। तो हमने बात की प्रोड्यूसर्स की, प्रोड्यूसर्स ने प्रोड्यूस किए शुगर मॉलिक्यूल। हमने देखा कि ग्रॉस प्राइमरी Productivity क्या होती है, हमने देखा नेट प्राइमरी Productivity क्या होती है। इन्होंने चीज़ें प्रोड्यूस तो कर दी, लेकिन इसके डेथ के बाद, प्लांट के डेथ के बाद, या तो फिर ये जो हर्बीवोरस है डियर के डेथ के बाद या टाइगर के डेथ के बाद, यार इनको ये जो Ecosystem है, Ecosystem को इनको हटाना पड़ेगा डेथ के बाद, मतलब इनको डिकम्पोज करना पड़ेगा, नहीं तो सब तरफ कच्चा कच्चा हो जाएगा, सर्वाइव नहीं कर पाएंगे हम। So decomposition is the very important point, it is a functional unit of ecosystem, इसलिए तो उसको फंक्शनल यूनिट भी हमने कहा है। What is decomposition? Compose करना मतलब चीजों को बनाना, Decomposition मतलब चीजों को तोड़ना, that is what is called as the decomposition. Okay, अब देखते हैं step by step how the decomposition process takes place. Okay, चलो बिल्कुल सिंपल चीज है। सो, किसको डिकम्पोज करना है? जो डेड है उसको डिकम्पोज करना है। Yes, what is dead? Dead mean detritus. तो जो भी डेड प्लांट है, डेड एनिमल है, उनका एक्सक्रीटा है, उनके एक्सक्रीशन है, ये जो सब चीजें जो डेड है उसको हम कहते हैं detritus. Dead plant remains such as leaves, the bark, the flowers, the dead remains of the animals including the faecal matter, their excretion, everything it's called as the detritus, मतलब the dead matter. Okay fine. अब ये जो डेट्रिटस है, इस डेट्रिटस का Decomposition होना काफी जरूरी है भाई। ओके, क्योंकि यस, नहीं तो लीटर हो जाएगा सब तरफ, इसलिए अब इस डेट्रिटस का Decomposition किस तरीके से होता है, राइट। ये देखो, डेट्रिटस पे जो लोग फीड करते हैं उसको कहते हैं डेट्रीवोरस। ओके, हम क्या कर कहते हैं हर्बीवोरस, जो हर्ब्स पे फीड करते हैं। ओके, उस तरीके से जो डेट्रिटस पे फीड करते हैं उसको कहते हैं डेट्रीवोर्स। ओके, और डेट्रीवोर्स में हमारे पास कौन है? Earthworm, millipede, okay, snail, slug. ये लोग क्या करते हैं? ये लोग जो डेड मैटर है, डेड प्लांट, डेड एनिमल, उस पे ये लोग अटैक करते हैं।
डेट्रीवोर्स उसको कहते हैं डेट्रीवोर्स। ओके, अर्थवॉर्म एनसीईआरटी में दिया है जो काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ओके, अर्थवॉर्म फार्मर्स फ्रेंड जिसको हम कहते हैं। अभी क्या करते हैं देखो डेट्रीवोर्स, इसको ये नाम आपको पता होने ज़रूरी है। ओके, डेट्रीवोर्स यहाँ पे बैक्टीरिया और फंजा है यहाँ पे नहीं है। Those are not are those animals और those organism they are not called as detritivores. Okay, typically ध्यान से देखना, मैं बात कर रहा हूँ डेट्रीवोर्स की। डेट्रीवोर्स क्या करता है ध्यान से देखना। डेट्रीवोर्स यहाँ पे मिलीपेड देखो, for example it is a detritivore. जैसे डेड प्लांट है, डेड लीफ है ये, तो यहाँ पे आएगा और इसको एक कट करना शुरू कर देगा और ये जो यहाँ पे लीफ है उसके ये क्या कर देगा, फ्रैगमेंट्स बना देता है। ओके, ये उस पे ऊपर फीड करना शुरू करता है, उसके लिए वो फूड है। और इन that process ये जो यहाँ पे लीफ था जो जमी पे गिरा है उसके फ्रैगमेंट्स हो गए। Fine, so this process is called as the fragmentation. Simple. Okay, so the first process is called as the fragmentation. Clear है? ओके, अब यहाँ पे इसने तो फ्रैगमेंट बना दिए छोटे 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 छोटे, राइट। वैसे ही इसके बाद यहाँ पे अटैक होगा किसका, यहाँ पे अटैक होगा, ध्यान से देखना है। अच्छा, यहाँ पे अब बारिश हो रही है, तूफान आ रहा है, राइट। तो यहाँ पे जब बारिश होगी तो क्या होगा, तब यहाँ पे जो लीफ है या तो फिर डेट्रिटस जो है वहाँ से जो सोल्यूबल मैटर है या तो फिर सोल्यूबल पार्टिकल है वो वहाँ से निकल जाएँगे कुछ इस तरीके से, राइट। और क्या होगा देखो, वाटर सोल्यूबल है इसलिए वहाँ से निकल गए, वो सॉइल में चले गए। सॉइल में जाने के बाद वो क्या हो गए, as a inorganic salt precipitate हो जाएँगे। This process is called as leaching. Leaching, what is leaching? Leaching में क्या होता है, Leaching में water soluble inorganic nutrients go down into the soil. Water soluble inorganic nutrient, जो वाटर सोल्यूबल था वो वाटर के साथ निकल गया डेट्रिटस से और सीधा सॉइल में चला गया। This process is called as leaching. कितना सिंपल कंसेप्ट है। One is the fragmentation, the another process is called as the leaching. Okay, और अब देखो क्या होता है आगे आगे, देखो how the decomposition is proceeding. Okay, decompose करना है, जो कंपोज हुआ है उसको ब्रेक करना है हमें। So this is how it is taking place. Now the next process, वहाँ पे आ जाते हैं fungus and bacteria. Yes, fungus और बैक्टीरिया आते हैं और क्या करते हैं, इसके ऊपर अटैक कर देते हैं, क्योंकि यहाँ से भी जो भी डाइजेस्टेबल मटेरियल है वो क्या करते हैं, यूज करना शुरू कर देते हैं, उसके ऊपर फीड करना शुरू कर देते हैं, राइट। और इस तरीके से जो है, जो यहाँ पे फ्रेगमेंटेशन हुआ था डेट्रिटस का, वो और ज़्यादा उसका ब्रेकडाउन होने लगता है। Okay, so this process where the breakdown is of the particular matter takes place, it is called as the catabolism. Okay, catabolism मतलब क्या यार? कैटाबॉलिज्म मतलब मॉलिक्यूल्स को ब्रेक करना, सिंपल। कैटाबॉलिज्म मतलब कट करना, मॉलिक्यूल को कट करना। एनाबॉलिज्म मतलब कंस्ट्रक्शन। एक सिंपल चीज है, एनाबॉलिज्म मतलब कंस्ट्रक्शन, कैटाबॉलिज्म मतलब destruction, A C C D. Okay, catabolism cut करना, catalysis. Okay, catabolism means cut करना। मुझे बताओ ग्लाइकोलिसिस क्या है? ग्लाइकोलिसिस ग्लूकोज को कट करना, it is a catabolic process. What is photosynthesis? Photosynthesis is a anabolic process, जहां पे चीजों को कंस्ट्रक्ट किया जाता है। Okay, respiration is it anabolic और catabolic process? Respiration is a catabolic process, glucose को हम ब्रेक डाउन करते हैं, चीजें, राइट। तो बैक्टीरिया एंड फंगल एंजाइम, अब ये देखो चीजें ध्यान से सुनना। डेट्रीवोर्स ने क्या किया? डेट्रीवोर्स ने इसको खाया, इसको खाया, उसने ईट किया। The process is called as eating, right. Earthworm आएगा, उसको खाना शुरू कर देगा। अब ये देखो बैक्टीरिया फंजाई क्या करते हैं, ये एंजाइम को रिलीज करते हैं। एंजाइम को रिलीज करने के बाद ये जो कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल है यहाँ पे डेट्रिटस में, ये सिंपल मॉलिक्यूल में कन्वर्ट हो जाते हैं, क्योंकि उसका ब्रेकडाउन हो जाता है कैटाबॉलिज्म में, उसको कट करना शुरू कर देते हैं। सो, यहाँ पे क्या होता है, bacteria and fungal enzyme degrade the detritus into simple inorganic substances. Yes, right. There is a difference how the detritivores are acting and how the bacteria and fungi are acting. There is a difference, my dear friend. Okay, right? चीजें समझ में, डेट्रीवोर्स ने उसको खाते हुए ब्रेक किया, उसके फ्रेगमेंट्स बना दिए। इन लोगों ने वहां पे एंजाइम रिलीज किया और उसको ब्रेक किया। चीजें क्लियर हुई। अब देखो यहाँ पे एंजाइम रिलीज हो रहा है, वो एंजाइम रिलीज कर देता है bacteria fungi, and you all know enzyme की जो एक्टिविटी किसके ऊपर डिपेंड करती है, टेम्परेचर के ऊपर डिपेंड करती है, इसलिए टेम्परेचर Decomposition प्रोसेस को अफेक्ट करता है। चीजें क्लियर है, राइट। जैसे फंजाई के प्रॉपर ग्रोथ के लिए वार्म एंड मॉइस्ट एनवायरनमेंट लगता है। अगर वार्म एंड मॉइस्ट एनवायरनमेंट है तो फंजाई अच्छी तरीके से ग्रो होते हैं। अगर वो अच्छी तरीके से ग्रो होंगे तो Decomposition फास्टर होगा। ओके, टेम्परेचर अगर काफी ज्यादा है तो एंजाइम जो है डीएक्टिवेट हो जाएंगे। जो टेम्परेचर काफी कम है फिर भी एंजाइम जो है डीएक्टिवेट हो जाएंगे। Enzymes are nothing but the proteins. Higher temperature पे डीनेचुरेशन हो जाते हैं, एंजाइम डीएक्टिवेट हो जाते हैं। So that's why the decomposition is a climate के ऊपर डिपेंड करने वाली प्रोसेस है। चीजें क्लियर हो रही है, ओके राइट। बढ़े आगे, फाइन, बढ़ते हैं आगे, अब बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट प्रोसेस क्या आ रही है भाई? अच्छा, अब देखो यहाँ पे धीरे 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 अपना जो ग्रीन कलर का पत्ता था वो ब्लैकिश होने लगा, क्योंकि इन लोगों ने उसको डिकम्पोज करना स्टार्ट कर दिया है, धीरे धीरे और ज़्यादा Decomposition उसका हो रहा है। सो दिस प्रोसेस, ये जो प्रोसेस है ये ऐसा नहीं होता कि पहले फ्रैगमेंटेशन होगा फिर Leaching होगा फिर कैटेगराइजेशन होगा, ऐसा नहीं होता, ये साइमल्टेनियसली होते हैं। Be careful about the word, okay, this occur simultaneously, NCERT का वर्ड है। ऐसा नहीं होता कि पहले फ्रैगमेंट, ऐसा थोड़ी ना होगा अर्थवर्म आएगा बोलेगा कि पहले मैं खाऊंगा, बैक्टीरिया बोलेगा पहले मैं खाऊंगा, ऐसा नहीं होता है। सो दिस ऑकर साइमल्टेनियसली, ये सब लोग साइमल्टेनियसली ये सब प्रोसेस करेंगे, राइट, फाइन। अब बढ़ते हैं आगे। यस, अब देखो यार, सबसे पहले अर्थवर्म आया, उसने फ्रैगमेंटेशन कर दिया, बैक्टीरिया आया, फंजाई आया, उसने भी उस मॉलिक्यूल को डाइजेस्ट करना शुरू कर दिया, उसका कैटाबॉलिज्म कर दिया। लेकिन यहाँ पे कुछ ऐसे मॉलिक्यूल्स है जिसको ब्रेक डाउन करना काफी डिफिकल्ट है, like lignin and cellulose. What is lignin and cellulose my dear friend? Cellulose cell wall का कंपोजिशन है, सेल वॉल में रहता है सेल्यूलोज। लिग्निन बताओ कहाँ पे है, राइट? ये, ये चीज़ें पता होनी चाहिए क्योंकि इसको हमने डिस्कस भी किया है जब हम ट्रांसपोर्ट ऑफ वाटर ये सब चीज़ें पढ़ रहे थे तो। Okay, so lignin is also a cellular component, cell में रहता है लिग्निन। एंड से ये पर्टिकुलरली काफ़ी हार्ड मटेरियल है, बार्क में रहता है, ओके, ट्री के बार्क में। So lignin and cellulose hard substances है, कॉम्प्लेक्स पॉलीमर, ओके, लिग्निन। तो इनको डाइजेस्ट करना, इसको ब्रेक डाउन करना इसके लिए संभव नहीं हो पाता है बैक्टीरिया फंजाई को। तो यहाँ पे बैक्टीरिया फंजाई आने के बाद भी यहाँ पे lignin and cellulose rich material यहाँ पे रहेगा ब्लैकिश कलर का, जिसको हम कहते हैं ह्यूमस। ओके, इस तरीके से दिखेगा, देखो ह्यूमस ब्लैकिश कलर का कोलाइडल सब्सटेंस रहे। अब ये क्या है, देखो अर्थवर्म आया, उसने फ्रैगमेंट्स बना दिए, अल्जी, उसके बाद Leaching हुआ, उसके बाद मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि अगर आप इस तरीके से याद रखोगे तो, तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, माइंड में उसको रख पाएंगे। अर्थवर्म आया, उसने लीफ के फ्रैगमेंट्स बना दिए, उसके बाद बारिश हुई, उसमें से सोल्यूबल पार्टिकल जो थे वो चले गए सॉइल में, जिसको हमने कहा Leaching. ओके, उसके बाद वहाँ पे अल्जी एंड फंजाई आए, right, algae sorry fungi and bacteria आए, उन्होंने उसको और ज़्यादा डाइजेस्ट करना शुरू कर दिया, कैटाबॉलिज्म हुआ, ओके, उसको और ज़्यादा ब्रेकडाउन करना उसने उन्होंने शुरू कर दिया, राइट। अब उसमें कुछ ऐसी चीज़ें थी जिसको फंजाई और बैक्टीरिया ब्रेक नहीं कर पाए, वो कौन सी चीज़ें हैं? लिग्निन एंड सेल्यूलोज, काइटिन भी है, ओके, इसको वो लोग ब्रेक नहीं कर पाए। तो ये जो बचा अब यहाँ पे उसको कहते हैं humus. What is humus? Humus is a dark coloured organic matter rich in cellulose and lignin. क्यों रिच है? क्योंकि कैटाबॉलिज्म में इन चीज़ों को ब्रेक डाउन ही नहीं कर पाए bacteria and fungi. So dark color organic material rich in cellulose and lignin, which is a reservoir of nutrient. Yes, these are the nutrients. Cellulose को डाइजेस्ट करते हैं, क्या हम डाइजेस्ट कर पाते हैं सेल्यूलोज को? नहीं। ओके, सो जो गाय भैंसे है वो लोग डाइजेस्ट कर पाते हैं क्योंकि उनके इंटेस्टाइन में बैक्टीरिया रहते हैं। So this is a nutrient, so reservoir of nutrients helpful in maintenance of soil moisture. Okay, so यहाँ पे इस सॉइल को मॉइस्चर को होल्ड कर पाते हैं और काफ़ी न्यूट्रिशियस रहती है ये humus. Very very important point, तो ध्यान से सुनना है। सेल्यूलोज को humans can not digest cellulose, yes जो कैटल्स है वो लोग डाइजेस्ट कर पाते हैं। लिग्निन को कोई डाइजेस्ट नहीं कर पाता है, लिग्निन को कोई डाइजेस्ट नहीं कर पाता है। चीज़ें क्लियर हुई। जो cellulose and lignin rich organic material यहाँ पे बचा, इन सब प्रोसेस के बाद भी उसको कहते हैं humus. Okay, and this process of formation of humus is called as humification. मतलब पहले ये चीजें होगी, उसके बाद Humification होगा, राइट। फाइन, चीजें क्लियर हो रही है, राइट। अब बढ़ते हैं आगे। अब ये जो lignin and cellulose rich material यहाँ पे है, जो मैटर यहाँ पे है, इसका, इसके ऊपर बैक्टीरिया एक्ट होंगे। इसके पहले भी एक्ट हुए, लेकिन अब तक वो लिग्निन सेल्यूलोज बचा है। अब इसके ऊपर और बैक्टीरिया एक्ट होंगे और धीरे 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 इसका फर्दर ब्रेकडाउन होगा। ओके, और जब ब्रेकडाउन होगा तब यहाँ से inorganic substances CO2, sodium, potassium, ये जो मिनरल्स है ये रिलीज होंगे। Sodium, potassium, calcium, magnesium minerals यहाँ से रिलीज होंगे। यहाँ से sodium, potassium, again I am telling you, ये रिलीज होंगे। And this process is called as mineralisation, क्योंकि यहाँ से मिनरल्स अब रिलीज हो रहे हैं क्योंकि ह्यूमस पे माइक्रोब्स एक्ट कर रहे हैं, डिफरेंट डिफरेंट माइक्रोब्स एक्ट कर रहे हैं और ये स्लो प्रोसेस है, स्लोली स्लोली रिलीज होंगे क्योंकि लिग्निन एंड सेलुलोज को ब्रेक करना बहुत डिफिकल्ट है, राइट। चीजें क्लियर हुई। So the next step is mineralisation and that is how the decomposition takes place. How decomposition takes place? The first step, yes, इन तीनों को साइमल्टेनियसली मानना है, लेकिन समझने के लिए इसलिए इस तरीके से समझो। Fragmentation, the next step is leaching and the third step is catabolism and then it follows the, the process of humification and then we have mineralization. So this is a five step process. Okay, और फाइनली मिनरल्स जो है सॉइल में चले गए, राइट। सॉइल में चले जाने के बाद उनका क्या होता है ये और आगे हम पढ़ने वाले हैं। चीजें क्लियर हुई, Decomposition आपकी समझ में आ गया। अब यार क्या-क्या फैक्टर है जिसके वजह से Decomposition काफी फास्टर रेट में होता है और क्या-क्या फैक्टर्स है जिसके वजह से Decomposition काफी स्लोअर रेट में होता है। अगर डेट्रिटस में लिग्निन है तो Decomposition फास्टर होगा कि स्लो होगा? स्लो होगा, क्योंकि लिग्निन को डाइजेस्ट कर पाना बहुत डिफिकल्ट है, जैसे कि काइटिन को डाइजेस्ट कर पाना। काइटिन क्या है देवी और सज्जनों, मुझे बताइए। आज का सवाल ये रहा आपके कंप्यूटर स्क्रीन पे, व्हाट इज काइटिन? काइटिन के बारे में अगर आपको कुछ भी पता है तो मुझे कमेंट में बताओ, क्योंकि ये चीज़ हमने पढ़ी थी जब हम Biotechnology में सेल वॉल के बारे में बात कर रहे थे। ओके, सेल के स्ट्रक्चर के बारे में बात कर रहे थे Biotechnology में, उसमें मैंने ये चीज़ आपको बताई थी। जो भी आपको पता है बताओ। अगर काइटिन है तो यस Decomposition स्लोअर रेट में होगा क्योंकि उसको डाइजेस्ट कर पाना डिफिकल्ट है। नाइट्रोजन है तो इजीली है, शुगर है तो बिल्कुल ये तो बैक्टीरिया और फंजाई तो खुश हो जाते हैं कि भाई शुगर मॉलिक्यूल हमें मिल रहा है, फटाक से उसको डाइजेस्ट कर पाते हैं, Decomposition ईजी हो जाता है। अगर वार्म एनवायरनमेंट है तो अच्छा बात है भाई, ओके, वार्म एनवायरनमेंट है, Decomposition अच्छे से होता है, फंजाई की ग्रोथ वहाँ पे होती है। मॉइस्ट है, फंजाई को तो मॉइस्ट एनवायरनमेंट बहुत अच्छा लगता है, तो फंजाई ग्रो होंगे, Decomposition मतलब कैटाबॉलिज्म अच्छी तरीके से होगा, Decomposition फास्टर होगा। लो टेम्परेचर है तो एंजाइम जो है डीएक्टिवेट हो जाते हैं, फंजाई एंड बैक्टीरिया जो एंजाइम रिलीज करेंगे वो तो डीएक्टिवेट हो जाएंगे, और इसलिए लो टेम्परेचर पे Decomposition काफ़ी स्लोली होता है। अनएरोबिक कंडीशन में भी काफ़ी स्लोली स्लोली होता है। Decomposition is mainly oxidation process. Yes, okay, चीज़ें क्लियर हो रही है। बड़े आगे अब शुरू करते हैं देवी और सज्जनों MCQ. तो हमेशा की तरह मैं यहाँ से मेरा स्पीड बढ़ाने वाला हूँ। जो लोग चाहते हैं कि ट्राई करें तो वो लोग पॉज कर सकते हैं, और जो लोग यहाँ से छोड़ना चाहते हैं वो छोड़ के जा भी सकते हैं। तो my dear friends, अगर सच में NEET क्रैक करनी है तो MCQ सॉल्व करने पड़ेंगे, ओके, क्योंकि ये प्रीवियस ईयर्स के MCQ है। तो यहाँ तक ध्यान से सुनो ताकि कंसेप्ट के हम कंसेप्ट पे हमने कितना होल्ड किया है हमारे समझ में आ जाए। ओके, ये है NEET 2020 का MCQ की बताओ gross primary productivity net primary productivity में यहाँ पे गलत स्टेटमेंट क्या है। Gross primary productivity is always less than the net primary productivity. Yes it is. बताओ, gross primary productivity is always more than the net primary productivity, क्योंकि Gross primary productivity में से जब आप रेस्पिरेशन के लिए जो एनर्जी यूज हो रही है माइनस करते हो तब आपको Net primary productivity मिलती है। तो second step, second statement is the correct statement. Next MCQ, the process of mineralization of the micro organism helps in the release of. बताओ, जब मिनरलाइजेशन होता है तो क्या होता है? इनऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट्स रिलीज होते हैं मेरे दोस्त फ्रॉम ह्यूमस से, not the organic nutrient, inorganic nutrient release होते हैं मिनरलाइजेशन में, inorganic nutrients not the organic nutrients. मैंने बताया था डेफिनेशन, इसलिए आंखें खोल के कान खोल के अलर्ट होके ट्यूटर को देखना है। बढ़ते हैं आगे। अर्थवॉर्म बताओ क्या है, अर्थवॉर्म कौन है भाई इनमें से बताओ यार, एक बात बताओ, पहले इसका आंसर तो देख लो। सबसे पहले हमने ट्विटर इसी के ऊपर शुरू किया था, आपको यहाँ पे मैंने मूवमेंट भी दिखाई थी कि किस तरीके से मिलीपीड अर्थवॉर्म जो है डेट्रीवोर जो है डेट्रिटस को ब्रेक करते हैं। So earthworm is a detritivore. अगर इस MCQ का अगर आपको आंसर नहीं आया तो सिंपल एक चीज़ है, आप क्या करना, एक बाउल लेना, बाउल, ओके, छोटा सा बाउल लेना, उसके में उसमें थोड़ा आप आधा गिलास पानी डालना और उसमें छलांग लगा देना। <laughs> अगर इस MCQ का आंसर नहीं आया तो यार इतना सिंपल MCQ है, ओके, है ना, तो इतनी चीज कर लेना टाइम निकाल के। चलो बढ़ते हैं आगे। Which of the following statement, joke कर रहा था यार, which of the following statement Regarding the decomposition is false. बताओ भाई Decomposition के बारे में क्या चीज गलत है। वार्म एंड जो गलत पूछा है उसके ऊपर सबसे पहले राउंड कर लो ताकि गलती से भी हमसे गलती ना हो। Warm and moist environment favours the decomposition, बहुत सही है, ये तो सही स्टेटमेंट है यार। Okay, decomposition rate is slower if the detritus is rich in chitin and lignin, यार ये भी तो बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। अर्थवॉर्म इज अ डेट्रीवोर, ये भी सही स्टेटमेंट है। Precipitation of soluble inorganic nutrient into the soil horizon as unavailable salt is called as mineralisation, नहीं यार इसको तो हमने क्या कहा था, Leaching कहा था, सो ये तो गलत स्टेटमेंट है। Detritus is the raw material for decomposition, ये भी बिल्कुल सही है, तो गलत स्टेटमेंट है डी। ओके, इसको हमने Leaching कहा है। चलो बढ़ते आगे। Which of the following exhibits the least productivity, अरे इसका तो आंसर दिया ही है, इसको मैं कट करना भूल गया शायद। Yes, open oceans, okay, least productivity है, क्यों? क्योंकि सनलाइट भाई नीचे तह तक जा नहीं पाता, इसलिए। Which must be preserved in an ecosystem if the system is to be maintain, yes बताओ क्या हमें प्रिजर्व करना पड़ेगा Ecosystem में if the system is to be maintain. Producer carnivores को करना पड़ेगा हमें प्रिजर्व, प्रोड्यूसर डिकम्पोजर को, कार्निवोर्स डिकम्पोजर को, हर्बीवोर्स कार्निवोर्स को। हमने पढ़ा था कि what are the functional units of the ecosystem, उसमें हमने ये चीज़ पढ़ी थी कि producer and decomposition are the functional unit of the ecosystem. Yes, producer होने चाहिए Ecosystem में और डिकम्पोजर भी होने चाहिए, नहीं तो Ecosystem सर्वाइव ही नहीं कर पाएंगे। So the correct answer is B. Okay, plant decomposers are, बताओ यार प्लांट के डिकम्पोजर कौन है? बैक्टीरिया एंड फंजाई है। Bacteria belong to the Monera kingdom, Monera मतलब मोनो मतलब single cell organism, Monera and fungi are the plant decomposers. Yes, next MCQ, the biomass available for consumption by the herbivores and the decomposer is called as the biomass available for consumption. Consumption herbivores मतलब डियर के लिए क्या अवेलेबल था? मैंने बात की थी कि डियर के लिए ग्रॉस प्राइमरी Productivity अवेलेबल थी, नहीं, ग्रॉस में से जब रेस्पिरेशन के लिए एनर्जी मॉलिक्यूल जब हम माइनस करते हैं बस नेट प्राइमरी Productivity वो अवेलेबल थी डियर के लिए। So this is the answer, the net primary productivity, right. चलो बढ़ते हैं आगे। Which one of the following, काफी Important चैप्टर है ये, इसके ऊपर आप MCQ एक्सपेक्ट कर सकते हो आने वाले एग्जाम में। Which one of the following is one of the characteristics of the biological community, right? बताओ यार बायोलॉजिकल कम्युनिटी कौन सी कैरेक्टरिस्टिक्स है? Stratification is the character, ये क्या है? कैरेक्टरिस्टिक्स है बायोलॉजिकल कम्युनिटी की। Natality, mortality and sex ratio, इसके पहले ट्यूटोरियल में हमने पढ़ा था, these are the characteristics features of population. देखो किस तरीके से MCQ फ्रेम किए जा रहे हैं, very very important point. Which one of the following is not a functional unit of an ecosystem, जिसके बारे में अभी हम बात कर रहे थे। Energy flow, decomposition, productivity are the functional unit of the ecosystem. Stratification is not the functional unit of ecosystem.
The rate of formation of new organic matter by rabbit in a grassland is called as, the rate of formation of new organic matter by rabbit in a grassland is called as secondary productivity. हमने क्या कहा, प्राइमरी Productivity किसको कहा हमने, प्लांट्स की होती है प्राइमरी Productivity, उसके ऊपर जो फीड कर रहा है वो भी ग्रो हो रहा है, तो उसकी जो Productivity उसको हम कहते हैं सेकेंडरी Productivity, राइट, फाइन। चलो यस यार, बस इतनी सी बात है, right. So guys, that was all about this particular session. Yes, if you have any query तो do let me know in the comment, और अगर ट्यूटोरियल अच्छा लगा हो तो कमेंट में जरूर बताइएगा। Thank you so much guys.